तो बहुत बहुत स्वागत है एक बार मेरे जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के प्रिपरेशन करने वाले बच्चे हैं। एक बड़ी खबर इस समय तेजी के साथ चल रही है कि सर 2024 से NRA लेगा परीक्षा, सीईटी से होगा रेलवे एसएससी बैंक में नौकरी का ओवरऑल चांस। क्या है ये अपडेट, क्या ये चीजें कब से लागू होने वाली है, कब तक ये प्रोसेस में आई, कैसे थी, बहुत सारे बातें हैं जिस पर डिस्कस करना जरूरी है। और इस सब के दौरान मेरे जो SSC GD के बच्चे हैं, उनके भी चेहरे पे एक अजीब सा डर है, क्या सर जो इस बार वैकेंसी आएगी 24 नवंबर को, क्या उसमें भी हमें इसी प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा? और ये हो भी क्यों ना, क्योंकि किसी भी नए प्रोसेस के इंप्लीमेंट होते ही आपके जहन में एक बड़ी चिंता आ जाती है कि सर आखिर अब तक की जो तैयारी हुई कैसी रही, क्या रही और क्या हमें करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। देखिए टेक्निकली मैं यही कहना चाहूँगा कि मैं इन चीज़ों के बहुत सपोर्ट में नहीं हूँ। मुझे लगता है कि जो हायरार्की या जो सिस्टम बना हुआ है रिक्रूटमेंट का, हमें उसे इम्प्रोवाइज करने की ज़रूरत है, उसे बेहतर करने की ज़रूरत है, उसको परफेक्ट करने की ज़रूरत है। हर बार नया सिस्टम ला देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन साथ ही साथ एक मौलिक जिम्मेदारी भी बनती है कि हम आपको इस प्रोसेस के विषय में ईमानदारी से बताएं कि आखिर ये पूरी प्रक्रिया और प्रोसेस है क्या। तो चलिए तेजी के साथ शुरू करते हैं बिना समय गंवाए हुए। NRA मतलब नेशनल रिक्रूटिंग एजेंसी जो है इस पूरे प्रोसेस को डन करेगी। रेलवे एसएससी बैंक मुझे लगता है नौकरी के दृष्टिकोण से सबसे बड़े वेंचर है हमारे देश में, जो सबसे ज्यादा नंबर आप गवर्नमेंट जॉब्स ऑफर करते हैं। इसमें जब किसी भी तरह की उथल पुथल होती है तो देश में लाखों लाख कैंडिडेट के लिए एक बड़ा चिंता का विषय बनता है। बट आखिर असल में उथल पुथल है क्या, इसका उद्देश्य क्या है, पर्पज क्या है, इनको गहराई समझते हैं। NRA CET 2024 ये बात हो रही है, मतलब इस बात के मायने हैं, और अगर ये डिस्कशन में है बेटा तो ये चीजें होंगी, ये आप समझिए ध्यान से। National recruiting agency CET common entrance test 2024 की जो प्रक्रिया है कि केंद्रीय विभागों में भर्तियां अब कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के जो है जरिए होगी, जिसको आप सीईटी के तौर पे समझेंगे। इस परीक्षा के जरिए ग्रुप बी और ग्रुप सी कैटेगरी को भरा जाएगा। सीईटी परीक्षा का आयोजन नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी की ओर से कराया जाएगा। साल 2024 में सीईटी परीक्षा की शुरुआत हो सकती है एंड, uh, मई जून 2024 में स्नातक स्तर CET EXAM का आयोजन किया जाएगा। तो सबसे पहले इनका जो अप्रोच होगा, ग्रेजुएट लेवल की जो एंट्री है बैंकिंग में, रेलवे में, एसएससी में, इनमें ये सबसे पहले, अ, प्रोसेस शुरू करेंगे इस बेसिकली जो है कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के आधार को। इस परीक्षा का आयोजन साल में दो बार किया जाएगा। इसका स्कोर बोर्ड 3 साल के लिए वैध रहेगा, मतलब दो बार मौका मिलेगा इसमें अपीयर होने का, और दो बार अपीयर होने में से किसी में भी आप बेहतर स्कोर कर लेते हैं। दैट मीन जो एक मानक स्कोर कार्ड है कि हाँ इतने पे आप क्वालिफाई कर रहे हैं, अगर आप उतना पा जा रहे हैं तो 3 साल के लिए आप इस स्टेज पे वैध हो जाएंगे, तो 3 साल तक आपको फिर से पुनः CET EXAM देने की जरूरत नहीं है। देश में 117 जिले टारगेट है, 117 जिले उन्होंने टारगेट किए, 1000 सेंटर्स को जो है लोकेशन बनाया हुआ है। एंड, uh, केंद्रीय विभाग के अलावा केंद्रीय कंपनियां, राज्य सरकारें, प्राइवेट सेक्टर भी भर्तियां कर सकते हैं। दैट मीन ये सबके लिए एक सेंट्रलाइज सिस्टम बनाया जा रहा है, जैसे कि आपने नीट में देखा, वही प्रक्रिया यहां भी देखने को मिल रही है। रिपोर्ट के अनुसार अगर हम ध्यान से देखें तो ये परीक्षा अभी तक service selection commission, railway recruitment board और, अ, Institute of banking personnel selection जैसी अलग अलग एजेंसियों के जरिए होती थी। NRA के अनुसार अनुसार अगर देखा जाए तो सीईटी का syllabus, exam scheme, fees, normalisation के बारे में विशेषज्ञ परामर्श विशेषज्ञ परामर्श कमेटी को जो है रिपोर्ट तैयार करके भेजी जा चुकी है। एनआईसी की ओर से NRA की परीक्षाओं के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म के परीक्षण का काम भी अंतिम चरण पर है। That mean ये जो परीक्षा होगी ऑनलाइन होगी। NRA ने, मतलब जो आपकी नेशनल रिक्रूटिंग एजेंसी है, ने रेलवे बोर्ड, बैंकिंग संस्थान और सेवा चयन आयोग के इस संबंध में चर्चा शुरू कर दी है। पिछले महीने संसद की अस्थायी समिति की रिपोर्ट में भी एजेंसी ने बताया था कि सीईटी के आयोजन की उसकी तैयारियां अंतिम चरण में है। फिर बात आगे बढ़ी, तीनों स्तरों पर होगा ये, मतलब टेंथ लेवल के भाई इनमें जो वैकेंसीज आती हैं, ट्वेल्थ लेवल जो आती हैं, ग्रेजुएट लेवल है, तो तीनों का ही सीईटी कैटेगरी में एग्जाम होगा और आपको उसको प्री लेवल के एग्जाम को क्वालिफाई करना होगा। पर एक साथ सीईटी आयोजित करने में पहली बार उम्मीदवारों को बहुत बड़ी संख्या को संभालना होगा। इसके लिए समिति ने ग्रेजुएट लेवल के सीईटी को शुरुआत करने की सिफारिश की। मतलब ये जो है इंप्लीमेंटेशन पहले जो है वो ग्रेजुएशन लेवल पे किया जाए, अभी टेंथ और ट्वेल्थ ना लाएं। कमेटी में कमेटी में सीईटी के अनुसार होने वाले रेलवे भर्ती बोर्ड परीक्षा केंद्र बढ़ाने की भी सिफारिश की गई है। कमेटी ने सीईटी के शुरू होने तक रेलवे बोर्ड की जो परीक्षा केंद्र है उनको, रेलवे बोर्ड ने भर्ती परीक्षा केंद्र को भी बढ़ाने की सिफारिश की है, जिससे उम्मीदवारों को 100 से 200 किलोमीटर के जो है रेंज में अपने जो है टेस्ट सेंटर्स मिल जाएं। एंड बैंकिंग भर्ती एजेंसीज भी कहा है कि वो अपनी जो है क्षमता को बढ़ोतरी करें, दैट इतने में काम नहीं होगा, बड़ी संख्या पार्टिसिपेट करेगी। NRA के एक वरिष्ठ अधिकारी के अनुसार अभी अलग अलग एजेंसी 50 से अधिक परीक्षा आयोजित कराती हैं। नोटिफिकेशन से लेकर चयन प्रक्रिया में 12 से 18 महीने तक लग जाते हैं। एक कॉमन टेस्ट या गैप कम होगा। जब इस तरह का कॉमन टेस्ट हो जाएगा तो लाजमी सी बात है गैप तो कम हो ही जाएगा और एक क्वालिफाइड क्राउड पहुंचेगा। उदाहरण के लिए बीते पांच वर्षों में रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने सात नोटिस जारी किए। सी ग्रुप के दो लाख तिरासी हजार सात सौ सैंतालीस पदों की रिक्तियों के लिए परीक्षाएं कराई। इनमें से एक लाख तैंतालीस हजार चौंतीस पदों की भर्ती हुई, जबकि एक लाख चालीस हजार सात सौ तेरह पदों के लिए प्रक्रिया अलग अलग चरणों में है। उल्लेखनीय है कि केंद्र ने दिसंबर 2020 में नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी की स्थापना की थी। कोरोना के पहले की कहानी है, फिर कोरोना चलता रहा, चीज़ें टलती पूरी की पूरी चली गई। तो ये तो पूरी पूरी राम कहानी है इनकी। तो अब एक तरीके से तैयारी बना ली है, 2024 मई जून में आपको एक्शन देखने को मिल भी जाएगा। गवर्नमेंट को कभी कभी ये भी सोचना चाहिए कि हर बार नया प्रोसेस लाने की जरूरत नहीं है, जो है उनको ऑप्टिमाइज करें। अब कई सारे प्रश्न हैं जो आपके जहन में, उनको मैंने क्रमवार तरीके से उन प्रश्नों को यहाँ पे रखा। सीटी के जरिए एग्जाम क्यों कराया जा रहा है? परीक्षा अवधि को कम करने के लिए सीईटी के जरिए कॉमन एंट्रेंस एग्जाम कराया जाएगा। पहले जहां भर्ती प्रक्रिया को पूरा होने में बारह से अठारह महीने, अब कह रहे हैं आठ से दस महीने में प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, ऐसा कह रहे हैं, अभी होने के बाद देखा जाएगा। NRA में किस किस चीज़ का एग्जाम होगा? NRA के जरिए SSC plus banking plus railway की परीक्षा कराई जाएगी। कितनी बार सीटी देने का मौका मिलेगा? साल में दो बार। अगर आप क्वालिफाई कर ले तो तीन साल के लिए आप वैलिड हो जाओगे। सीटी एग्जाम के रिजल्ट की वैधता कब तक रहेगी? तो थ्री ईयर्स तक जो है सीटी जो है आपकी वैधता जो है, इसके बाद जो है तीन सालों तक आपको सीटी देने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। ठीक है बच्चे, क्या सीटी एग्जाम ऑनलाइन होगा? बिल्कुल ही ऑनलाइन मोड में ही होगा। सीटी का सिलेबस क्या रहने वाला? सीटी के लिए कॉमन सिलेबस डिजाइन किया जाएगा एसएससी बैंक रेलवे को ध्यान में रखते हुए, जिससे कैंडिडेट उस लेवल पे फिट हो। नॉर्मलाइजेशन भी है, सिलेबस स्टेटस भी है, सारी चीज़ें, कई रूल्स रेगुलेशंस नए भी होंगे। टेंथ एंड ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन लेवल का जो एग्जाम होगा सीटी का, वो अलग अलग कंडक्ट किया जाएगा, अलग अलग स्टैंडर्ड्स होंगे उनके, तो सारी चीज़ें आएंगी। क्या सीटी क्वालिफाई करने के बाद सीधा सिलेक्शन हो जाएगा? तो ऐसा नहीं है। सीटी एग्जाम एक प्री एग्जाम की तरह है। इसको क्वालिफाई करने में एसएससी बैंक रेलवे में जो वैकेंसीज आएंगी, उनको दूसरे एग्जाम में फिर से आपको फॉर्म अप्लाई करके जाके क्वालिफाई करना होगा। लेकिन इससे एक तरीके से आप समझ सकते हैं कि जो पार्टिसिपेशन बहुत ह्यूज लेवल पर भी हो जा रहा है, इससे कहीं ना कहीं वो चीज़ कम होगी, तो ये जो अपनी सिलेक्शन प्रोसीडिंग है उसको फास्टेस्ट तरीके से कर पाएंगे और क्वालिटी मैन पावर पाएंगे। और सबसे बड़ा प्रश्न है, क्या 2024 में SSC GD का एग्जाम भी सीईटी के अंतर्गत होगा? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि न्यूज़ में क्लियरली मेंशन है कि सीईटी का एग्जाम अभी सबसे पहले मई जून और ग्रेजुएट लेवल पे होगा। एसएससी एग्जाम कैलेंडर में मेंशन है कि एग्जाम फरवरी और मई में होने वाला है SSC GD का, जिसका सीधा मतलब है 2024 का जो हमारा एग्जाम SSC GD का होने जा रहा है तेईस चौबीस का, उसमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हमारे जितने बच्चे बढ़ चढ़ के अप्लाई करें और मई जून में इसका प्रक्रिया शुरू होगा, तो भी ये कोई बहुत बड़ी चिंता का विषय नहीं है। अल्टीमेट मैं यही कहना चाहता हूँ कि किसी भी प्रोसेस को मैं न पूरी तरह से डिनाई कर देता हूँ ना सपोर्ट। मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को हमेशा इस बात पर विचार करना चाहिए कि जो हमारे ऑलरेडी फंक्शनिंग बनी हुई है उसको स्मूथ, शार्प और बेहतर बनाएं, बट कहीं ना कहीं इसके पीछे भी गवर्नमेंट की एक सोच होगी। बट आपका इस पर क्या नज़रिया है ये मैं ज़रूर जानना चाहूँगा, कमेंट सेक्शन में मेंशन करें और आपका जो नज़रिया होगा उस नज़रिए के साथ मैं हूँ और उस पर बिल्कुल आपको फुल सपोर्ट मेरी तरफ से मिलेगा। तो आशा करता हूँ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया और SSC GD के जो बच्चे उनके डाउट्स भी खत्म हो गए। तो चलिए बिल्कुल लगिए तैयारी में, मेहनत करिए, पॉजिटिव रहिए बेटा, आगे बढ़िए, जिंदगी में जो भी होगा बेहतर होगा। Thank you so much, wish you good luck, जय हिंद, जय भारत।